हलो गाईज कैसे आप सब लोग और यह है आंसर की पोर जेई ओनलाइन मेंस 2018 एक्जाम का 15 तारीक को जो फर्स शिफ्ट में एक्जाम हुआ था उसका सिर्फ आंसर की आप लोगों को यहां पर मैं बता रहा हूं तो फड़ा फट से आप आंसर चेक कर लो सो अंसर क्या है फड़ा फट से देख लेता है first question का answer बनेगा second so अगर आपने second लगाया है तो वाер बिल्कुल सही हो तो आपको answer साथ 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 बताते जा रहा हूं ठीक है so first question का answer second है आपको सिर्फ answer बता रहा हूँ आपके solution जो है जल्दी How अप्लोड कर देंगे, तो first question का answer second बनेगा, दिखिए उसके बाद जो second question है उसका answer जो है, ये question था आपके पास उसका answer भी आपका कौन सा बनेगा second question का answer भी second ही बनेगा तो आपको मैं clear कर देता हूँ, this is the desired answer second question का answer बनेगा second so second question का answer अगर उने second लगाया तो आप बिल्कुल सही हो, third question की चलते है फड़ा-फट, third question की तरफ चलते है third question जो आप से पूछा, उसका answer भी बनेगा second अगर आपने second लगाया तो आप बिल्कुल सही हो freezing point जो होता है, basic colorid solution का lower होगा, क्योंकि changing freezing point जादा होता है, तो ये third question का answer भी second बन रहा है fourth question की तरफ चलते है, fourth question का answer आपके पास बन रहा है third, fourth question का answer बनेगा third, so अगर आपने third लगाया तो आप बिल्कुल सही हो, fourth question का answer third है, fifth question की तरफ चलते है फड़ा-फट से fifth question का answer बनेगा आपका fourth, तो fifth question का answer और आपने 4 लगायो तो आप बिल्कुल सही हो तो 5 गोशन का आंसर बने रहा है आपका 4 ठीक है 6 क्यूशं2 की तरफ Чलते है ए 6 कोशन का आंसर आपका बनेेगा 2nd अगर आपने 2 लगायो तो आप बिल्कुल सही हो 106.25 अंसर आएगा 6 6 elo Fest का आंसर आएगा 2nd यानि कि 1 answer आएगा इसका, 4th answer बनेगा, ठीक है? बहुत असान सवाल था, 9th question की तरफ चलते हैं, 9th question का जो answer बना आपका, वो है 1st, तो 0.18 liter answer बनेगा 1st, और उसके बाद चलते हैं 10th question की तरफ, 10th question का answer बनेगा आपका 2nd, यह तो बहुत असान सवाल था, आप सबने किया होगा, तो 2nd answer है इसका, 11th question की तरफ चलते हैं, 11th question में आपको matching करनी थी, और 11th question का answer बनेगा आपका 2nd, तो अगर आपने 2nd लगाया था, बिल्कुल सही हो, 12th question का answer बनेगा यहाँ पे 4th, तो अगर आपने 4th लगाया था, बिल्कुल सही हो, क्योंकि I3-180 degree होता है, ठीक है, next question पर चलता है, 13th question का answer बनेगा आपका 2nd, so 13th question में अगर आपने 2nd लगाया था, बिल्कुल सही हो, 048 answer आएगा, बहुत easy question था, और उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं, यहाँ पर 14th question की तरफ, 14th question में answer बनेगा आपका 3rd, तो अगर आपने 3rd लगाया था आप बिल्कुल सही हो, तो 14th question में 3rd answer है, ठीक है, 15th question की तरफ चलते है, आपसे Lewis asset पूछा था, which of the following is Lewis asset, 16th question का answer भी असान था, आयोपेक नेम पूछा था आपका, और इसका answer बनेगा 2nd, अगर आपने 2nd लगाया था बिल्कुल सही हो, हैक्स बनेगा सबसे पहले तो 2nd number पर in आएगा, बहुत easy question था, 16th के बाद 17th question पर चलते हैं, 17th question था, seriously बहुत easy था, first line में आप answer निकाल सकते थे इसका, और इसका answer बनेगा आपका 17th question का first, तो अगर आपका first है तो आप बिल्कुल सही हो, 18th question की तरफ चलते हैं, ये भी आसानी सा बल्था, 18th question का answer बनेगा first, अगर आपने first लगाया तो आप बिल्कुल सही हो, first answer बनेगा, इसका, क्योंकि delta NG की value यहीं 0 है, तो थोड़ा थारा मैं idea भी देता हूं आप लोगों को, ठीक है, 19th question का देखे, 19th question की तरह कोन यहां पर behave नहीं करेगा, note exist, ठीक है, तो वो होगा second, तो 90th question का answer आपका second बनेगा, ठीक है, क्योंकि यहां पर यह supportive नहीं है, इसका negative charge यहां से supportive नहीं है, delocalize नहीं हो सकता है, तो second answer बनेगा, इसका, चलिए 28th question को चेक कर लेता है, 28th question में आपसे answer बनेगा, इसका 28th question का बनेगा third answer, 28th question में अगर आपने third लगाया तो बिल्कुल सही हो, 28th के बाद उसका जो answer बनेगा, 21st का answer बना आपका, वो third बनेगा, 21st का answer आपका third बनेगा, ठीक है, यहाँ पर जड़ा देखिए, इसके बिल्कुल पैरा position पर वो ग्रोप आपके जोड़ेगा, और second बन जाएगा, third answer है इसका, सो चलिए guys, 22nd question का answer चेक कर लेता है, 22nd का answer आपका बनेगा fourth, पहले से लगा हुआ था, तो यह fourth बनेगा इसका answer, 23rd का जो answer बनेगा, 23rd का बनेगा second answer, ठीक है, 23rd का second answer बनेगा, अगर आपने second लगाया तो आप बिल्कुल सही हो, 23rd के बाद 24th की तरफ चलते है, 24th अच्छा स इसका answer बनेगा, 25th का आपके पास second, so 25th का आपके पास second answer होगा, तो second answer आपका होगा, 25th के बाद 26 की तरफ चलते है, 26, 26 का आपका answer होगा fourth, तो यह तो आपका सबका सही होगा, P पूछा था, 26 का फोर्थ होगा, 27th की तरफ चलते है, 27th का answer बनेगा, आपका second, तो 27 में आपक पर मोल लिखा तो आपका सही है सेकेंड आंसर होगा इसका ठीक है 28 की तरफ चलता है पड़ा पड़ से 28 में आपसे पूछा है जो question उसका answer बनेगा 3rd तो अगर आपने 3rd लगाया है तो आप बिल्कुल सही हो क्योंकि यहां पर बढ़ा है तो नंबरों बढ़ने चीए जो सिर्फ कहां बढ़ रहा है 3rd के अंदर 29th question असान सवाल था यहां पर आप से पूछा nt फैर हो तो यहां पर यह first option इसका बनता है 29th का जो nt फैर हो है देख यह उपर एक नीचे उपर नीचे उपर नीचे उपर नीचे करूंगा जल्दी मैं इसके दर्दस question की वीडियो बनाँगा जैसे की में मैंने बता है था ठीक है तो यह मेरी दरफ से आंसर की हो गया आप अपने आंसर अब चेक कर सकते हो बहुत ही केरफुल हमने इसको रीडाउट करा है questions को सो ड़न्ट वरिए बाथ आपक्षंस अरे सही हैं अभी ठीक है आप चेक कर सकते है थैंक यह सो मच गाई अले वीडियो मिलते हैं थैंक यह सो मच थैंक यह साइक्स अल्वाट